हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? और मैं आप सब लोगों का स्वागत कर रहा हूं CA Mitra24 में, जहां हम बात करते हैं जीएसटी, इनकम टैक्स, फाइनेंस और कैसे हम जीएसटी इनकम टैक्स की फील्ड में चाहे जॉब करके चाहे Tax Consultant बनकर कैसे हम अपना करियर बना सकते हैं। तो उसी सीरीज में है आज का वीडियो जो है बहुत ही मज़ेदार। फ्रेंड्स, अभी हमें पता है कि जो ITR की ड्यू डेट थी वो जस्ट ओवर हुई है। वैसे तो जो ओरिजिनल ड्यू डेट होती है वो होती है थर्टी फर्स्ट जुलाई, जो नॉन ऑडिट केस होते हैं, इंडिविजुअल, सैलरी ITR, और जो ऑडिट केसेस होते हैं हमें पता है उनकी ड्यू, ड्यू डेट होती है थर्टी अक्टूबर। लेकिन बिलेटेड रिटर्न विद पेनाल्टी हम फाइल कर सकते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, उसकी ड्यू डेट भी ओवर हो चुकी है। तो अगर आपने ओरिजिनल ड्यू डेट, उसके बाद जो एक्सटेंडेड ड्यू डेट होती है वहां तक अपना ITR फाइल नहीं कर पाए हैं किसी भी रीजन की वजह से, तो अभी आपके पास मौका है। मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अभी भी अपना ITR फाइल कर सकते हैं। अगर आपने अपनी डेडलाइन मिस कर दी है तो अभी भी आपके पास है चांस ITR फाइल करने का। सर वो कैसे? हमारे पास है दो तरीके जो हम ड्यू डेट के बाद भी अपना ITR फाइल कर सकते हैं। इनमें से जो एक तरीका है उसके बारे में हम बात कर चुके हैं, जो कि है ITR U updated return. हाँ सर, हमें पता है ITR यू जो है वो इसीलिए आया है कि अगर आपने ITR फाइल कर दिया है, उसमें कोई अगर आपसे मिस्टेक हो गई है तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। कुछ लिमिटेशन है लेकिन हम करेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपने ओरिजिनल ITR फाइल नहीं किया है तो भी आप ITR you file कर सकते हैं। ठीक है सर, ये तो हमें पता है। इसकी कुछ ड्यू डेट होती है, जो आपका रेलेवेंट असेसमेंट ईयर होता है वहां से विद इन 24 मंथ हमें ITR you file करना होता है। लेकिन इसमें लगती है लेट फीस और पेनाल्टी भी। लेट फीस तो वही लगती है एक हज़ार पाँच हज़ार, लेकिन पेनाल्टी जितनी भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी है उसका 25% अगर विद इन 12 मंथ्स है, और 50% अगर 24 मतलब 12 मंथ के बाद अगर आप फाइल कर रहे हैं तो। और हमें पता है कि ITR यू में आप रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं, आप लॉस बढ़ा के नहीं दिखा सकते हैं। इन शॉर्ट ये जो रिटर्न है ये एसएससी के बेनिफिट के लिए कम, गवर्नमेंट के बेनिफिट के लिए ज़्यादा है, क्योंकि सरकार कहती है आपको ITR यू में हमें कुछ ना कुछ पेमेंट करना है, चाहे वो टैक्स का हो चाहे वो लेट फीस का हो। नील का ITR you file आप नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आपको याद होगा पहले ITR you ढाई लाख के नीचे फाइल हो रहा था, बट अब 2.5 लाख के नीचे आप ITR you file नहीं कर सकते हैं। ये तो हो गया सर पहला तरीका, ठीक है। अगला तरीका जो है जिस पर है आज का वीडियो वो है सर।
Condonation of delay under section 119 subsection 2 B, ये वो सेक्शन है, इसमें असेसी एप्लीकेशन कर सकता है प्रिस्क्राइब अथॉरिटी को कि उसकी जो ITR Filing है उसके डिले को थोड़ा सा कॉन्डोनेशन दी जाए। जी हाँ, किस लिए? अगर आपको एग्जेम्पशन क्लेम करनी है, डिडक्शन क्लेम करनी है, रिफंड क्लेम करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ITR you में आप रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं, बट इस मेथड से आप रिफंड भी क्लेम कर सकते हैं। अच्छा, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि सिर्फ रिफंड और लॉस को ही हम क्लेम करने के लिए इस सेक्शन में जा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। लॉ में क्लियरली लिखा हुआ है other relief under the income tax act. तो कोई अदर रिलीफ है उसको भी अगर आप क्लेम करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इस सेक्शन में एप्लीकेशन कर सकते हैं। सेक्शन को याद कर लीजिए, ये है condonation of delay in filing of ITR. इस सेक्शन के थ्रू भी आप ड्यू डेट के बाद ITR फाइल कर सकते हैं। अच्छा सर, आगे चलते हैं। अब इसके कुछ स्टेप्स हैं, वो देख लेते हैं। पहला स्टेप है, आपको चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो एक एप्लीकेशन करनी होगी जो भी आपका ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर है। सर ये कहां से देखते हैं, अभी इसके बारे में बात करेंगे कि ये कहां से देखा जाता है। इनकम टैक्स की साइट पर माई प्रोफाइल में जाके आप इसकी डिटेल निकाल सकते हैं कि आपके एरिया का, मतलब आपका जो पैन नंबर है उसका जो ज्यूरिसडिक्शन है वो कहां पर फॉल हो रहा है, तो ये आप ऑनलाइन निकाल सकते हो। अच्छा, ऑनलाइन आप फाइल कर सकते हो, लेकिन जब से न्यू इनकम टैक्स की साइट आई है अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन का कोई मैकेनिज्म इनेबल नहीं हुआ है। तो अभी अगर आपको इस सेक्शन में एप्लीकेशन करनी है तो वो ऑफलाइन करनी पड़ेगी, चाहे आप टाइप करके ले जाइए एप्लीकेशन, ठीक है, चाहे आप जो है हैंड रिटर्न करके ले जाइए, बट अभी आपको एप्लीकेशन ऑफलाइन ही करनी पड़ेगी। आपने एप्लीकेशन सबमिट कर दिया, फिर ऑफिसर के पास ऑप्शन होगा, वो चाहे तो अप्रूव करे चाहे तो रिजेक्ट करे विद इन 6 मंथ। जब आप एप्लीकेशन करोगे वहां से 6 महीने के अंदर अंदर या तो ऑफिसर अप्रूव करेगा या रिजेक्ट करेगा। अगर 6 महीने तक वो कुछ नहीं करता है तो ऑटोमेटिक अप्रूव माना जाएगा। ओके सर, उसके बाद, उसके बाद जो थर्ड स्टेप होगा, आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाएगी, देन आप फाइल कर सकते हो अपना ITR पोर्टल पर। सर क्या इसके लिए कोई अलग से ITR होता है? नहीं, जैसे आप नॉर्मल ITR फाइल करते हो वैसे ही आप फाइल कर सकते हो इस सेक्शन में भी अपना ITR. तो ये 3 स्टेप हैं जिनको फॉलो करके आप ITR फाइल कर सकते हो ड्यू डेट के बाद भी। ठीक है सर, बट सबसे इंपॉर्टेंट, एप्लीकेशन तभी अप्रूव होगी जब ऑफिसर को ये लगेगा कि कोई जेन्युइन रीजन है, जेन्युइन हार्डशिप है। देखिए ड्यू डेट अब जा चुकी है, आपको पहले ओरिजिनल ड्यू डेट दी गई थर्टी फर्स्ट जुलाई तक की, उसके बाद कहा गया चलिए ठीक है थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइल कर लीजिए विद लेट फीस, बट आपने फाइल नहीं किया। अब आप कह रहे हो मुझे एक और मौका दे दीजिए, तो उस मौके के लिए आपके पास सॉलिड रीजन होना चाहिए। ऐसे नहीं कि सर मेरी आँख देर से खुली, मैं सर सो गया था, मैं देर से सो के उठा, सर मैं सर में दर्द हो रहा था, सर बहुत ज़्यादा छींक आ रही थी, सर्दी हो गई थी, ये फालतू का रीज़न नहीं, सॉलिड रीज़न, तभी आपकी एप्लीकेशन जो होगी वो अप्रूव होगी, वरना रिजेक्ट हो जाएगी। ठीक है सर। इसके बाद बात करते हैं कि सर जब ITR यू है तो हम क्यों इस मेथड के थ्रू जाएंगे, इसमें पता नहीं अप्रूवल आएगा नहीं आएगा, तो हम क्यों जो है कॉन्डोनेशन ऑफ डिले के लिए जाएं। तो देखिए अभी हमने इससे पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि हम ITR यू के थ्रू रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं, इस मेथड के थ्रू हम रिफंड क्लेम कर सकते हैं, अपने लॉस को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। एंड सबसे बड़ी बात, अगर आपकी टैक्स लाइबिलिटी आ रही है सपोज एक लाख रुपए, तो ITR यू में आपको 25% एक्स्ट्रा यानी कि पच्चीस हजार, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। अब आप देख लो, ये भी पैसा बच रहा है, रिफंड भी आप क्लेम कर सकते हो और लॉस को भी कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, तो बेनिफिट ही बेनिफिट है। इसीलिए ये मेथड प्रेफर किया जाता है ओवर ITR यू। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। लेकिन जैसे हर चीज की टाइम लिमिट है, इसकी भी टाइमलाइन है। टाइमलाइन इसकी ये है कि आपको रिलेवेंट असेसमेंट ईयर के विद इन सिक्स ईयर, जब भी आपका असेसमेंट ईयर एंड होता है वहां से छह साल के अंदर ही आप फाइल कर सकते हो कॉन्डोनेशन ऑफ डिले। तो एक अच्छा खासा सफिशिएंट टाइम है, ठीक है। एंड हाँ, अगर यहां से आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई तो फिर आपके पास एक ही रास्ता बचता है ITR यू का। ठीक है सर, तो इस तरह से हमने देखा कि हम ड्यू डेट के बाद भी ITR फाइल कर सकते हैं under section 119 sub section 2B में, लेकिन कब? जब आपकी जो डिले हुई है वो किसी अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की वजह से हुई है एंड ऑफिसर आपके रीजन से सेटिस्फाई है। जैसा अभी हमने डिस्कस किया, ये सेक्शन सिर्फ उन्हीं को बेनिफिट, उन्हीं को, अ, बेनिफिट देगा जिनका पास, जिनके पास एक सॉलिड रीजन है, कोई छोटा मोटा नहीं, एक ऐसा रीजन जो एक ऐसा you know circumstances जो आप अवॉइड नहीं कर सकते थे, उसकी वजह से आपका डिले हुआ है। तो इस सेक्शन में चांसेस हैं कि आप, आपकी जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हो जाएगी। उसके बाद आप अपना ITR फाइल कर सकते हैं, रिफंड क्लेम कर सकते हैं, लॉस कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, वो सारे काम कर सकते हैं जो ITR यू में आप नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। ऐसे ही मजेदार वीडियोस के लिए मेरे चैनल CA Mitra24 को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।